दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। एक और नया दिन, एक और नई गाड़ी। बट आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि गाड़ी तो नई नहीं है, मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही हैं। आज हम i20 N Line का एक नया कलर और नया वेरिएंट लेके आए हैं। इसी गाड़ी का I am T का ड्राइव रिव्यू भी हमने आपको दे रखा है। अगर आपने नहीं देखा है अभी तक तो आप जाके उसे भी देख सकते हैं। और ये cheapest available N line version है जो आप इंडिया में ख़रीद सकते हैं। दोस्तों hyundai की किसी भी कार की इंक्वायरी के लिए आप निम्बस hyundai Noida को कांटेक्ट कर सकते हैं और किसी भी गाड़ी की जानकारी ले सकते हैं डिटेल में। तो चलिए आज इन्फॉर्मेशन दे देते हैं इस गाड़ी की आपको। तो दोस्तों होप करता हूँ आपने सिनेमैटिक्स को एंजॉय किया होगा। अब हम आपको दिखा रहे हैं टाइटन ग्रे कलर में hyundai i20 N line का बेस वेरिएंट। सेंटर में hyundai का लोगो मिलेगा। चेकर्ड फ्लैग डिज़ाइन में आपको ग्रिल देखने को मिल जाएगी। पियानो ब्लैक के फिनिश में करी गई है। उसके अलावा नीचे एयर डैम और नंबर प्लेट के लिए जगह आप देख सकते हैं। रेड इंसर्ट्स आ जाएगा बम्पर के लोअर पार्ट में। N Line की बैजिंग आ जाएगी। साथ ही साथ आपको बताता चलूँगा क्या अलग है इस बेस वेरिएंट में। तो बोनेट पे lines, crease lines as it is है और हेडलाइट यहाँ पे प्रोजेक्टर से चेंज होकर रिफ्लेक्टर हो चुकी है। प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स दिए गए हैं और जगह जगह आपको पियानो ब्लैक के इंसर्ट्स देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, N Line के बेस वेरिएंट में भी आपको alloy wheels देखने को मिलते हैं 195 55 आर सिक्सटीन के साइज़ के। और देख ले तो फेंडर पे भी आपको N Line की बैजिंग मिलेगी और ओ आर वी एम्स के ऊपर आपको पियानो ब्लैक फिनिश, जबकि ये गाड़ी सिंगल टोन है, और टर्न इंडिकेटर्स भी देखने को मिल जाते हैं। साइड लुक में देखें तो आपको साइड प्रोफाइल में भी एक लोअर लिप या बॉडी किट मिलेगी जिसमें पियानो ब्लैक का टच और रेड इंसर्ट कर दिया गया है। ग्रे, ब्लैक और रेड काफ़ी अच्छा सूट कर रहे हैं। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये कैसे लगे। पैसेंजर साइड कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं है। सनरूफ N Line के बेस वेरिएंट से ही प्रोवाइड कराई जाती है। बी पिलर आपको मैट ब्लैक में फिनिश किए गए हैं। और उसके अलावा देख लें तो लेफ्ट साइड में आपका फ्यूल फिलर कैप है जो नीटली इंटीग्रेट किया गया है टेल लाइट्स के साथ, आप देख सकते हैं। इसके अलावा i20 की बैजिंग मिलेगी आपको लाइट्स के अंदर।
अब आ जाते हैं इस गाड़ी के रेयर साइड की तरफ और आपको दिखाते हैं रेयर में क्या क्या चीज़ प्रोवाइडेड है और चेक करते हैं टॉप वेरिएंट से क्या क्या चीज़ मिसिंग है। शार्क फिन एंटीना बॉडी कलर में और यहाँ आप देख सकते हैं ब्लैक कलर में आपको स्पॉइलर देखने को मिलेगा पियानो ब्लैक में, high mount stop lamp, defogger provide कर दिया गया, बट यहाँ पे आपको वाइपर मिसिंग देखने को मिलेगा अगर टॉप वेरिएंट से कंपेयर करें। Hyundai की बैजिंग, उसके अलावा नीचे क्रोम से जोड़ती हुई टेल लैम्प्स, लेफ्ट साइड में आपको i20 की बैजिंग देखने को मिलेगी, दो पार्किंग सेंसर्स, रियर कैमरा, उसके अलावा नीचे डिफ्यूज़र दे दिया गया है, पियानो ब्लैक इंसर्ट्स है डिफ्यूज़र के अंदर, डुअल टिप एग्जॉस्ट और रियर में रिफ्लेक्टर्स भी दे दिए गए हैं। अगर राइट साइड की बात करें तो यहाँ भी N Line की बैजिंग करी गई है और कुछ इस तरह के रिफ्लेक्टर्स और डुअल एग्जॉस्ट की लुक्स आती हैं। चलिए अब आपको इसकी प्राइसिंग बता देते हैं। तो ये पर्टिकुलर गाड़ी nine lakh eighty four thousand ex showroom price में आती है और इसका ऑन रोड प्राइस है इलेवन लाख इलेवन थाउजेंड। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और अब आपको लेके चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। दोस्तों रिक्वेस्ट सेंसर इसमें ड्राइवर साइड भी नहीं आता है, तो मतलब कीलेस एंट्री इस गाड़ी में आपको नहीं मिलेगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं डोर पैनल की। तो यहाँ पे आपको एक ग्रेइश फिनिश में डोर हैंडल्स, सभी तरह के कंट्रोल्स, रेड इंसर्ट देखने को मिल जाएगा, बट एम्बिएंट लाइटिंग और किसी भी तरह का लेदर का यूसेज यहाँ पे नहीं है। बोस की ब्रांडिंग नहीं करी गई है, तो नॉर्मल स्पीकर्स यहाँ पे है, बॉटल होल्डर्स हैं, सीट हाइट एडजस्टमेंट है, सीट कवर्स आपको लेदराइट में मिल जाएंगे, दो पेडल्स हैं। और दोस्तों इसका म्यूजिक सिस्टम भी आपको इसी वीडियो के एंड में सुनाएंगे। बात करें अगर एसी वेंट्स की तो रेड इंसर्ट दिया गया है, ट्रैक्शन कंट्रोल दिया गया है, बट डीआरवीएम का बटन यहाँ पे मिसिंग है, हेडलैम्प लेवलर प्रोवाइड करा दिया गया है। बात अगर करूँ स्टीयरिंग की तो सभी चीज़ें इन प्लेस है, चाहे वो कंट्रोल्स हो, चाहे वो N Line की बैजिंग हो और चाहे वो स्टीयरिंग का ओवरऑल एक लुक हो। यहाँ से कोई भी चीज़ मिसिंग नहीं मिलेगी। की फॉब आपको यहाँ पे इंसर्ट करना पड़ेगा और आपको कीज़ भी एक बार दिखा देता हूँ। लाइट और आपको वाइपर के कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाएंगे। कीज़ कुछ इस तरह से मिलेगी, एक मैनुअल की और एक फ्लिप की। तो चलिए की को इंसर्ट कर देते हैं और देखते हैं क्या फीचर्स में कोई कमी यहाँ पे देखने को मिलती है या फिर नहीं। तो यहाँ आप देख सकते हैं स्पीडोमीटर ऑन हो चुका है, फुल्ली डिजिटल स्पीडोमीटर आपके सामने है और टच स्क्रीन सिस्टम 8 इंच का हो चुका है। फीचर्स इसमें सभी हैं, बस यहाँ पे आपको थोड़े मैनुअल कंट्रोल्स आ जाते हैं जिसके बारे में हमने आपको ड्राइव रिव्यू में बताया। और मैनुअल एसी हो चुका है ऑटो एसी की जगह। यूएसबी और पावर सॉकेट सभी चीज़ें एज इट इज़ है, बट वायरलेस चार्जिंग यहाँ से जा चुकी है। उसके अलावा देखें तो यहाँ आप देख सकते हैं मैनुअल का गियर नॉब कुछ इस तरह से दिखेगा। ये प्रॉपर मैनुअल नहीं है, ये आईएमटी गियर नॉब है। और रिवर्स कैमरा की क्वालिटी दिखा देते हैं आपको, तो कुछ इस तरह की क्वालिटी विद गाइडलाइंस देखने को मिलेगी। स्क्रीन ज़रूर छोटी है बट इसमें फीचर्स काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोवाइडेड है। टच रिस्पॉन्स की बात करूँ तो ये आप देख सकते हैं touch response without any lag दिखाई दे रहा है और टच स्क्रीन सिस्टम के अंदर डीआरवीएम का फीचर भी दिखाई दे रहा है। हालांकि बटन हटा दिया गया है, मैंने आपको पहले बताया था। उसके अलावा अगर बात करें तो सेटिंग्स में आपको ये कुछ कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं।
सेंटर में आपको twin cup holders, hand brake, armrest के अंदर स्टोरेज मिल जाएगी, बट यहाँ पे स्लाइडिंग आर्मरेस्ट नहीं है, यहाँ आप देख सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करी जाए तो आपको एम्बिएंट लाइटिंग, आपको याद होगा जब मैंने आपको टॉप वेरिएंट का वॉक अराउंड दिया था तो आपको एम्बिएंट लाइटिंग का जिक्र किया था, वो चीज़ यहाँ पे नहीं है। कूल्ड ग्लो बॉक्स है, बाकी हार्ड प्लास्टिक का यूसेज है पूरे एरिया में। आपको पैसेंजर साइड मिरर देखने को मिल जाता है। उसके अलावा I R V M manual adjustment के साथ sunglass holder, cabin lamps halogen में मिलेंगे और सनरूफ, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि बेस वेरिएंट से आपको देखने को मिलती है। अच्छा दोस्तों, नॉर्मल i20 से रूफ इसमें ब्लैक मिलेगी। I am T की कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे देखने को मिलेंगी और ड्राइवर साइड कोई भी चीज़ प्रोवाइडेड नहीं है। तो दोस्तों ये तो कुछ बात हो गई आगे की। अब एक बार स्पीडोमीटर के फीचर्स भी दिखा देते हैं आपको। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल से आप इसे टॉगल कर सकते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं तो लाइट्स, डोर, कन्वीनियंस और उसके अलावा काफ़ी सारे कंट्रोल्स यहाँ पे प्रोवाइड करा दिए गए हैं। और हम कह सकते हैं कि स्पीडोमीटर के अंदर से कोई भी मेजर मिसिंग फीचर नहीं मिलेगा। और अगर बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया है अब और थोड़ा सा देख लेते हैं सनरूफ को खोल के कि कैसा व्यू आता है और कितनी बड़ी ये सनरूफ है आपको दिखा देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इतनी बड़ी साइज़ की सनरूफ आपको देखने को मिलेगी और ये कुछ इंटीरियर का लुक आता है सनरूफ ओपन करने के बाद। सनरूफ को बंद कर देते हैं और चलते हैं अपनी रियर सीट की तरफ और वहाँ पे आपको दिखाते हैं क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करा दी गई हैं। तो होप करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको यहाँ तक पसंद आ रही होगी, समझ आ रही होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे ऐसी वीडियोस बनाने की। ट्वीटर्स की प्लेसमेंट यहाँ पे मिलेगी। और चलिए ड्राइवर साइड डोर को बंद कर देते हैं और लेके चलते हैं आपको रियर सीट स्पेस की तरफ। तो दोस्तों रियर सीट स्पेस यहाँ पैसेंजर साइड आके चेक करते हैं बिकॉज मैंने सीट काफ़ी ज़्यादा पीछे करी हुई थी। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो मेरे को एम्पल लेग रूम देखने को मिल रहा है। कोई बहुत ज़्यादा अच्छा मैं इसे नहीं कहूँगा। सीट बैक में पॉकेट्स प्रोवाइडेड है, आप देख पा रहे होंगे। और मेरी हाइट है फाइव फुट टेन, तो उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। Rear AC vents, USB socket और थोड़ी स्पेसिंग हम्प दिया गया है। और उसके अलावा रेयर में देखते हैं अगर कोई चीज़ मिसिंग हो। इंटीरियर का लुक कुछ ऐसा आता है रेयर से और एक कॉन्टीन्यूस एसी वेंट्स का डिज़ाइन यहाँ फॉलो किया गया। रेयर में अलग से केबिन लैम्प प्रोवाइडेड है और उसके अलावा रूफ आपको ब्लैक मिलेगी, मैं पहले भी बता चुका हूँ। और दिखा देता हूँ तो यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट हटा दिए गए हैं, जो कि एक मिसिंग चीज़ हमेशा फील होगी आपको। उसके अलावा ये आप देख सकते हैं फिक्स्ड हेडरेस्ट दे दिए गए हैं और रेड इंसर्ट डोर में यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। चलिए रेयर सीट से उतर जाते हैं और एक और चीज़ रेयर में आपको दिखा देता हूँ। रेयर से आपका आर्म रेस्ट भी जा चुका है, हालांकि उसमें कप होल्डर्स तो टॉप वेरिएंट में भी नहीं आते थे। चलिए अब दिखा देते हैं आपको इस गाड़ी का बूट। तो यहाँ आप देख सकते हैं बूट को ओपन कर लेते हैं तो नीचे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन दे दिया गया है और पार्सल ट्रे आपको प्रोवाइडेड है।
बूट लैम्प हटा लिया गया है, हालांकि हुक प्रोवाइडेड है। ये देखिए बूट लैम्प की स्पेसिंग। लेफ्ट साइड की अगर बात करूं तो यहाँ से सब वूफर हटा दिया गया और हुक अभी भी यहाँ पे इन प्लेस है। उसके अलावा देखें तो पार्सल ट्रे आपको बता ही चुका हूँ। स्पेयर व्हील चेक कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं स्टील व्हील है और साइज़ है 185 65 आर फिफ्टीन। तो ये कुछ बात हो गई बूट की। अब आपको कैसा लगा ओवरऑल इस गाड़ी का इंटीरियर exterior, कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। और अगर कोई कमी लगती है वीडियोस में या किसी भी चीज़ में तो वो भी आप कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं। फाइनली आपको चेकआउट करा देते हैं इस गाड़ी का इंजन बे। टर्बो जी डी आई रेड में फिनिश किया गया है ताकि आपको याद रहे ये आपकी नॉर्मल i20 नहीं है। हालांकि इंसुलेशन इसके अंदर नहीं है। 120 पी एस की पावर, 172 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क और इसका ड्राइव रिव्यू आपके लिए लाइव है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको i20 N line के बेस मॉडल की ये वीडियो, ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अगर कोई कमी रह जाती है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो, कैसा लगा आपको N line वर्जन का बेस वेरिएंट और क्या आपको ये वैल्यू फॉर मनी लगा या फिर नहीं, सभी चीज़ें हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। एक चीज़ रह गई है जो आपको दिखानी है, सुनानी है, वो है इस गाड़ी का म्यूज़िक सिस्टम। उसे एंजॉय करिए और फिर वीडियो को एंड कर देते हैं।